नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। आज के समय में अच्छी बॉडी बनाने का शौक़ न सिर्फ युवाओं तक ही सीमित रह गया है, बल्कि इस होड़ में उम्र दराज लोग और छोटे बच्चे भी शामिल हो गए हैं। इस बिगड़ते माहौल में फिटनेस का ध्यान रखना बहुत मुश्किल हो गया है। घंटों जिम में पसीना बहाना पड़ रहा है। जो लोग वर्किंग है, जॉब करते हैं, उनको जिम जाने का समय निकालना मुश्किल है। तो आज मैं आपको एक ऐसे सुपर फूड और शुद्ध ayurvedic भोजन के बारे में बताऊंगा जिसका आप उपयोग करके सारे पोषक तत्व प्राप्त कर सकते हैं। ये एक सुपर फूड है। ये कच्चे केले का आटा है। कच्चे केले के आटे का नियमित सेवन करने से शरीर को सभी प्रकार के पोषक तत्व मिलते हैं जो शरीर को ज़रूरी होता है, और इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप natural तरीके से अपने शरीर को हिष्ट पुष्ट बना सकते हैं। आज तक आपने गेहूं, चने, बाजरे, मक्के आदि के आटे के बारे में सुना होगा, लेकिन आज मैं आपको केले के आटे के फ़ायदे के बारे में बताता हूँ। आप कच्चे केले को अच्छे से सुखा लीजिए और उसका powder बना लीजिए या उसका आटा बना लीजिए। इसका आटा सुपर फूड से कम नहीं है। इस आटे में पोषक तत्व तो भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसका उपयोग आप बच्चों के लिए केक बनाने, बिस्किट बनाने या किसी भी प्रकार के घरेलू उपयोग के लिए भी कर सकते हैं, ताकि बच्चों को ये प्राकृतिक रूप से पौष्टिक भोजन प्राप्त हो सके। बच्चों के विकास के लिए तो केला बहुत फ़ायदेमंद होता है। केले में मिनरल और विटामिन्स पाए जाते हैं। इसका सेवन करने से बच्चों का अच्छा और संपूर्ण विकास होता है। बच्चों के डाइट में इसका सेवन ज़रूर शामिल करना चाहिए। बुजुर्गों के लिए भी ये अच्छा है, इसका उपयोग ज़रूर करना चाहिए। इसमें विटामिन सी, बी सिक्स और फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, जो बढ़ती उम्र के लोगों के लिए भी ज़रूरी है और बुजुर्गों के पेट के विकार को भी दूर करता है। इसमें पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो अन्य खाद्य पदार्थों में उतने मात्रा में नहीं मिल पाता। कच्चा केला में भरपूर मात्रा में यह पाया जाता है। कच्चा केला पोटेशियम का खजाना होता है, जो पोटेशियम आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और आपको दिन भर एक्टिव बना के रखता है। इसमें विटामिन सी और बी सिक्स भी पाए जाते हैं, जो शरीर के सेल्स को पोषण देने का काम करता है। इसी के साथ केले में सेहतमंद स्टार्च और एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो पाचन तंत्र को दुरुस्त रखता है और शरीर को पूर्णतः स्वस्थ बनाता है। यह कच्चे केले का आटा दिल के मरीजों के लिए भी अत्यंत फ़ायदेमंद है। नियमित रूप से इसका सेवन करने से शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को मेंटेन रखता है, जिससे हार्ट अटैक आने की संभावना कम होती है। इसमें आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिसके कारण खून में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ती है। हर रोज़ अगर आप दो कच्चे केले के बराबर के आटे का भी अगर उपयोग करते हैं तो यह पाचन की सारी समस्याओं को दूर करता है, दिल की बीमारियों से आपको बचाता है। केले का नियमित सेवन ब्लड प्रेशर को सामान्य रखता है। केले में पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हार्ट अटैक के खतरे को कम करता है, हाइपरटेंशन जैसी बीमारी को दूर करता है।
इसमें प्राकृतिक रूप से सोडियम फ्री भोजन के रूप में यह पाया जाता है। इसमें सोडियम मुक्त होता है यह ब्लड, इसलिए यह ब्लड की समस्याओं को natural तरीके से स्वस्थ करता है और जिन्हें अपने शरीर की सारी कमजोरियों को दूर करने के लिए एक संपूर्ण भोजन की आवश्यकता है तो कच्चे केले के आटे का उपयोग उन्हें ज़रूर करना चाहिए। कच्चे केले का आटा तनाव और डिप्रेशन को भी मेंटेन करने में मदद करता है। केले में प्रोटीन और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, तो आप कच्चे केले का आटा बना लीजिए, उसका आप किसी भी रूप में उपयोग कर सकते हैं, चाहे तो रोटी बना के या ब्रेड, बिस्किट, केक बना के उसका उपयोग कर सकते हैं। अगर आप इसे दूध में घोल कर पी सकते हैं तो उससे आप एक बार अपने स्वाद के अनुसार उसे ज़रूर चेक कर लें, और अगर वैसा पी सकते हैं तो गाय के दूध में रोज़ आप दो चम्मच कच्चे के कच्चे केले के आटे का उपयोग करें। तो यह एक सुपर फूड है, इसका सेवन करके ज़रूर देखें और इसके फ़ायदों का लाभ उठाएं और पूर्णतः स्वस्थ और सुखी रहें। धन्यवाद।